हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरा नमस्कार और स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल जस्ट नॉलेज पर। मैं हूं कुमार विनय और इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा रेगिस्तान में जीवन के बारे में। हम लोग विश्व के प्रमुख स्थानों का भ्रमण कर रहे थे, यानी कि हम लोगों ने सबसे पहले अमेजन बेसिन के जंगलों का भ्रमण किया। उसके बाद में हम लोग एक शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु के प्रदेश यानी कि गंगा और ब्रह्मपुत्र के बेसिन का जो जीवन होता है उसके बारे में जाना। पिछले अध्याय में हमने विश्व के दो प्रमुख घास स्थलों के बारे में अध्ययन किया, यानी कि प्रेरी जो कि है उत्तरी अमेरिका में, और उसके बाद में हमने बात की बेल्ट के बारे में जो कि है साउथ अफ्रीका में। आज हमारे क्लास सेवन की NCERT का यह लास्ट चैप्टर है, जिसमें हम लोग जानेंगे लाइफ इन डिजर्ट यानी कि रेगिस्तान में किस प्रकार का जीवन होता है। देखिए, हम लोग समझेंगे पहले रेगिस्तान कितने प्रकार के होते हैं। बेसिकली अभी तक हमारे मन में जो अवधारणा है रेगिस्तान को लेकर के, वह यह है कि ऐसा क्षेत्र जहां पर बालू होता है या रेत पाई जाती है, हम लोग उसी स्थान को रेगिस्तान कहते हैं। लेकिन वह धारणा अपनी थोड़ी सी बदलिए, क्योंकि रेगिस्तान उस प्रत्येक स्थान को कहते हैं जहाँ की जो जलवायु होती है वो काफ़ी शुष्क होती है और वहाँ पे तापमान बहुत ज़्यादा या बहुत कम हो सकता है। ठीक है, तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। उसके अलावा बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, जिससे आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो और हम लोग भ्रमण करते हैं रेगिस्तानों के अंदर। देखिए, हम लोगों ने अध्याय पाँच में पढ़ा था जल की विशेषता के बारे में, यानी कि what is important importance of water, यानी कि जल का क्या उपयोग है हमारे जीवन में। ठीक है, तो जल का बहुत सारा उपयोग है, ये तो आप लोग जानते ही होंगे। तो अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे स्थानों की जहां पे रहना एक बहुत ही दुष्कर प्रक्रिया है, लेकिन फिर भी इंसानों ने उस परिस्थिति में या वहां की जलवायु पर किसी तरीके से नियंत्रण पाया और उस स्थान पे आज भी रह रहे हैं। ठीक है, तो ऐसे ही क्षेत्र हैं हमारे रेगिस्तानी क्षेत्र, यानी कि desert region of the world. तो बेसिकली जो हमारे रेगिस्तान होते हैं उनको तापमान यानी कि टेम्परेचर के आधार पर हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला हमारा होता है गर्म रेगिस्तान, ठीक है, मतलब नाम से ही स्पष्ट है कि जहां का तापमान ज्यादा होता है। ठीक है, उसके अलावा दूसरा हमारा होता है ठंडा, ठंडा रेगिस्तान। इसका मतलब क्या हुआ कि जहां पर तापमान कम है। तो इस वीडियो में हम लोग बेसिकली विश्व के एक गर्म रेगिस्तान यानी कि सहारा के बारे में जानेंगे, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान है और हमारे भारत का लगभग तीन गुना है। ठीक है, अगर हम लोग लगभग बात करें सहारा के रेगिस्तान की, तो सहारा के रेगिस्तान का जो क्षेत्रफल है वो हमारे भारत के तीन गुना है। उसके अलावा हम लोग बात करेंगे लद्दाख रीजन की, जो कि एक ठंडा रेगिस्तान है, कहाँ पे पड़ता है? हमारे भारत में, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग बेसिकली इन दोनों रेगिस्तानों के बारे में समझेंगे। अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छे से समझना है तो वीडियो के लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए पहुंचते हैं सबसे पहले हम लोग गर्म रेगिस्तान सहारा के अंदर, ठीक है। तो सहारा का यह रेगिस्तान आप लोग देख रहे होंगे, बेसिकली जो यह सहारा का रेगिस्तान है, इस रेगिस्तान में रेत नहीं पाई जाती है, ठीक है। बजरी मिलता है, बजरी, बजरी का मतलब आपको पता होगा, मोरंग जिसे कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यह लाल कलर की बजरी पाई जाती है मुख्य रूप से। तो मैंने आपको बताया है कि यह अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। बेसिकली यह 11 देशों में फैला हुआ है, जिसमें हुआ अल्जीरिया, चाड, मिस्र, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan, Tunisia और पश्चिमी सहारा। इस तरह से इतने देशों में फैला हुआ है। मैंने आपको बताया था कि इसका जो क्षेत्रफल है, भारत का क्षेत्रफल हमने देखा यहाँ पर तीन दशमलव दो लाख किलोमीटर है, ठीक है। उसके कंपेयर में इसका जो क्षेत्रफल है ये लगभग आठ दशमलव पाँच लाख, यानी कि तीन गुने से भी ज्यादा है सहारा के रेगिस्तान का क्षेत्रफल, ठीक है। तो मैंने आपको ये भी बताया कि यहाँ पर बालू नहीं है, मुख्य रूप से बजरी है, ठीक है। यहाँ पर नग्न चट्टानी सतह है और इस पर पठार भी पाए जाते हैं। हालांकि जो चट्टान की सतह है ये समतल नहीं है, आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पर यह उठा हुआ भाग दिख रहा है आपको, तो यहाँ पर यह पठार के रूप में फैला हुआ है, ठीक है। तो आई थिंक आपको अब सहारा रेगिस्तान के बारे में बेसिक आइडिया मिल गया होगा कि यह अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। अफ्रीका महाद्वीप के बेसिकली उत्तरी भाग में, उत्तरी भाग में यह फैला हुआ है। 11 देशों में यह फैला हुआ है, जिसमें अल्जीरिया, चाड, मिस्र, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan, Tunisia और पश्चिमी सहारा है। इसका जो क्षेत्रफल है यह भारत के क्षेत्रफल से लगभग तीन गुने से ज़्यादा है। और इस रेगिस्तान में बेसिकली बालू नहीं पाई जाती है, यहाँ पर पाई जाती है बजरी। चलिए अब आगे बात करते हैं इसकी जलवायु के बारे में। यहाँ पर आप लोग फिगर देख सकते हैं, ये हमारा पूरा हुआ सहारा का रेगिस्तान, ठीक है। ये पूरा हमारा हुआ सहारा डेजर्ट। एक बात और यहाँ पर देखिए, एक तथ्य बताया गया है कि जो ये सहारा का रेगिस्तान है यह पहले ऐसे नहीं था। क्लाइमेट चेंज का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है हमारा सहारा का रेगिस्तान कि जलवायु किस प्रकार से परिवर्तित हो रहा है। हालांकि बहुत सारे देशों के राजनेता, जैसे अभी डोनाल्ड ट्रंप ने ही कहा है कि जलवायु परिवर्तन एक मूर्खता है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन सहारा का रेगिस्तान जलवायु परिवर्तन का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है।
सहारा में जो गुफाएँ मिलती हैं, उन गुफाओं के चिन्हों से यह ज्ञात होता है कि यहाँ पर नदियाँ भी थी, मगर भी पाए जाते थे। इस तरह से बहुत सारे जीव जंतु यहाँ पर पाए जाते थे, लेकिन वर्तमान में वो सब नहीं है। तो इसके पीछे का रीजन यही कहा जाता है कि क्लाइमेट चेंज का ही इफेक्ट पड़ा है सहारा के ऊपर, जिसके कारण यह डिजर्ट में बदल गया। अब आइए आगे बात करते हैं यहाँ की क्लाइमेट कैसी होगी। तो क्लाइमेट जाहिर सी बात है कि अगर ये रेगिस्तान है तो गर्म और शुष्क जलवायु यहाँ पर होगी और यहाँ पर जो वर्षा ऋतु होती है वो बहुत ही कम समय के लिए होती है। सहारा में एक क्षेत्र है अल जजीजिया, ठीक है, अल अजीजिया का क्षेत्र है लीबिया के अंतर्गत, जहां पर 1922 में सत्तावन दशमलव सात सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया था। तो वही बात यहाँ पर भी होती है कि दिन के समय अगर हम बात करें तो तापमान लगभग 50 के आसपास पहुंच जाता है गर्मी के सीजन में, और वहीं रात में जो तापमान है वो गिर करके जीरो डिग्री के पास भी पहुंच जाता है। ठीक है, तो ये हो गई जलवायु, वर्षा बहुत ही कम होती है या बहुत ही कम समय के लिए यहाँ पर होती है। इसके अलावा यहाँ पर दिन बहुत ही गर्म होता है और रातें बहुत ही ठंडी होती हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो हमारे पृथ्वी की ये चट्टानों की ये विशेषता होती है कि जो जितनी जल्दी उष्मा को ग्रहण करता है वह उतनी जल्दी ही त्याग करता है। तो बेसिकली बाजरा यहाँ बजरी मिलता है जो जल्दी से उष्मा को एक्सेप्ट भी कर लेता है, यानी कि ग्रहण भी कर लेता है, और रात के समय तेजी के साथ में उसे छोड़ देता है वायुमंडल में, इसीलिए तापमान वहां पर जीरो डिग्री सेल्सियस गिर जाता है। अब चलिए बात करते हैं यहाँ पर वनस्पतियों के बारे में और प्राणी जात के बारे में। तो सहारा रेगिस्तान में मैंने आपको बताया था कि मरुस्थलों में जो वनस्पतियां पाई जाती हैं वो बेसिकली नुकीली पत्तियों वाली होती हैं या उनमें पत्तियों की जगह कांटे होते हैं। तो यहाँ पर कटीली झाड़ियां पाई जाती हैं, जैसे कैक्टस का पौधा मिलेगा आपको, खजूर का पेड़ मिलेगा और एकेसिया नाम का पौधा मिलता है। यहाँ कुछ स्थानों पर खजूर के पेड़ों से भरे हुए हरित द्वीप भी पाए जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा ऊंट, लकड़बग्घा, सियार, लोमड़ी, बिच्छू और सांप यहाँ की विभिन्न जातियां हैं। इसके अलावा बहुत सारी छिपकलियां भी यहाँ पर मिलती हैं, यानी कि लिजर्ड भी यहाँ पर पाई जाती हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर किस तरीके के लोग निवास करते हैं। तो सहारा रेगिस्तान की कष्टदायी जलवायु में विभिन्न समुदायों के लोग निवास करते हैं जो भिन्न भिन्न क्रियाकलाप में भाग लेते हैं। ध्यान दीजिएगा कि बेदुइन और तुआरांग भी यहाँ की एक जनजाति हैं। ठीक है, तुआराग जो कि बहुत ही डिफरेंट टाइप के लोग दिखते हैं और जो यहाँ पर पर्यटक आते हैं वो आकर के तुआरेग जनजाति के लोगों को देखते हैं, क्योंकि इनकी जो जीवन शैली है, रहन सहन है, वो काफ़ी अलग है। इसके अलावा यह इस जनजाति के लोग बकरी, भेड़, ऊंट, घोड़े को पालते हैं और इन पशुओं से इन्हें दूध भी मिलता है। इसकी खाल से ये पेटी बनाते हैं, जूते, पानी की बोतल बनाने के लिए चमड़ा भी प्राप्त करते हैं। उसके अलावा जो पशुओं के बाल होते हैं उनका उपयोग चटाई, कालीन, कपड़े एवं कंबल बनाने के लिए होता है।
तो आगे हम बात करते हैं कि सहारा के मरुस्थल तथा मिस्र की नील घाटी लोगों के निवास में मदद करती है। यहाँ जल की उपलब्धता होने के से लोग खजूर के पेड़ उगाते हैं। यहाँ चावल, गेहूँ, जौ और सेम जैसी फ़सलें भी उगाई जाती हैं। ध्यान रखिएगा, ये सहारा की मुख्य भूमि पर नहीं, जो हम लोग चले जाते हैं नील नदी के बेसिन के पास में, वहाँ पर जो लोग रहते हैं वो इस तरह की फ़सलों का उत्पादन करते हैं। मिस्र में उगाई जाने वाली जो कपास होती है वो पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। इसके अलावा तेल की खोज संपूर्ण विश्व में अत्यधिक मांग वाले इस उत्पाद का अल्जीज, अल्जीरिया, लीबिया और मिस्र में होने के कारण सहारा रेगिस्तान में तेज़ी से परिवर्तन हो रहा है। देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि जो हमारा सहारा का रेगिस्तान है उसमें कुछ जगह पे तेल के स्रोत भी मिले हैं। तो आपको पता ही होगा कि तेल की मांग पूरे विश्व में बहुत ही ज़्यादा होती है और अगर किसी देश में तेल की खान मिलती है या तेल उपलब्ध मिलता है तो वह उस देश की इकोनॉमी के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और अगर किसी देश को पता चल जाए कि हमारे देश में इस स्थान पर तेल मिल सकता है तो वह उस स्थान की खुदाई जरूर करता है। तो इसी तरह सहारा के मरुस्थलों में भी खुदाई की जा रही है विभिन्न देशों के द्वारा। कुछ महत्वपूर्ण खनिज भी मिलते हैं यहाँ पर, जिससे लोहा हुआ, फास्फोरस हुआ, मैग्नीज हुआ और यूरेनियम हुआ। सहारा की सांस्कृतिक जीवन शैली में भी परिवर्तन आ रहा है। आज यहाँ मस्जिदों में ऊँचे कांच की खिड़कियाँ वाले भवन तथा ऊंटों के प्राचीन मार्ग के स्थान पर सुपर महामार्ग बन गए हैं। हालाँकि जब पहले कांच था यहाँ पर तो ऊँट, सॉरी, पहले यहाँ पर जब रेगिस्तान था या रेगिस्तान अभी भी है तो यहाँ पर ऊँटों को परिवहन के रूप में यूज़ किया जाता था। लेकिन अब यहाँ पर बहुत ही विशाल या बहुत ही अच्छे खासे सड़कों का निर्माण हो गया है, महामार्गों का निर्माण हो गया है। नमक के व्यापार में जो ऊँटों का प्रयोग किया जाता रहा था उसको अब ट्रक से लोग प्रयोग कर रहे हैं। उसके अलावा मैंने आपको बताया था कि तुआरेग जो लोग हैं ये विदेशी पर्यटकों के लिए मार्गदर्शक का भी काम कर रहे हैं। ठीक है, आज अनेक चलवासी जनजाति के लोग शहरी जीवन की ओर जा रहे हैं, जहाँ वह तेल और गैसों में कार्य में नौकरी ढूंढते हैं। तो ये बेसिकली हमें बात हो गई सहारा के बारे में। यहाँ पर एक रोचक तथ्य दिया हुआ है, आइए हम लोग इसको भी देख लेते हैं। जब रेत को पवन उड़ा ले जाती है तो वह गर्त बन जाती है। जहाँ गर्त में भूमिगत जल सतह पर आ जाता है वहाँ मरुद्यान बनते हैं। ये क्षेत्र उपजाऊ होते हैं, लोग इनके आसपास निवास करते हैं एवं खजूर के पेड़ तथा अन्य फसलें उगाते हैं। कभी-कभी यह मरुद्यान असामान्य रूप से बड़ा भी हो सकता है। मोरक्को में टेफिलालेट मरुद्यान ऐसे ही एक विशाल मरुद्यान है जो तेरह हजार वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। देखिए, इस पैराग्राफ में बेसिकली यह बताया जा रहा है कि जब पवनों के द्वारा जो यहाँ पर रेत होती है या बजरी होती है वो किसी स्थान से उड़ जाती है और नीचे जब ठोस चट्टान या ठोस सतह मिल जाती है तो वहाँ पर जो ग्राउंड वाटर है यानी कि ज़मीन के नीचे मिलने वाला पानी वह बाहर आने लगता है इस स्थान पे। ठीक है, तो जब रेगिस्तान में किसी स्थान पे पानी मिलेगा तो आपको पता होगा कि सारे लोग वहीं पर इकट्ठा होंगे। तो इस तरह से वहाँ पर लोग आते हैं, बसते हैं, खेती करते हैं और बाग भी लगाते हैं। तो इस तरह से हम लोगों ने जाना सहारा के रेगिस्तान के यानी कि गर्म रेगिस्तान के बारे में।
अब आइए हम लोग ठंडे रेगिस्तान लद्दाख की बात करते हैं। तो लद्दाख सबसे पहले जान लीजिए कि यह दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। ला का अर्थ है पर्वतीय दर्रा और दाब का अर्थ है देश, यानी कि ऐसा देश जो पर्वतीय दर्रों से बना हुआ है। ठीक है, तो जम्मू कश्मीर में हमारे बेहद हिमालय में स्थित लद्दाख एक ठंडा रेगिस्तान है। अभी मैं आपको चित्र में इसे दिखाऊँगा भी। इसके उत्तर में कराकोरम पर्वत श्रेणियां और दक्षिण में जास्कर पर्वत स्थित है। लद्दाख से होकर अनेक नदियां बहती हैं, जिनमें सिंधु नदी प्रमुख है। ये नदियां गहरी घाटियां और महाखड्ड यानी कि गार्ज का निर्माण करती हैं। लद्दाख में अनेक हिमानियां हैं, जैसे गैगरी हिमानी। लद्दाख की ऊंचाई कारगिल में लगभग 3000 मीटर से लेकर कराकोरम में 8000 मीटर से अधिक पाई जाती है। अधिक ऊंचाई के कारण यहाँ की जलवायु अत्यधिक शीतल और शुष्क होती है। इस ऊंचाई पर वायु परत पतली होती है, जिससे सूर्य की गर्मी की अत्यधिक तीव्रता महसूस होती है। ग्रीष्म ऋतु में दिन का तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस से कुछ ही अधिक होता है और रात में तापमान शून्य से तीस डिग्री सेल्सियस से नीचे चला जाता है। शीत ऋतु में यह बर्फीला ठंडा हो जाता है। तापमान लगभग हर समय माइनस चालीस सेल्सियस से नीचे ही रहता है। चूंकि यह हिमालय के वृष्ट छाया क्षेत्र में है, अतः यहाँ वर्षा बहुत ही कम होती है। ठीक है, तो हमने पढ़ा लद्दाख के बारे में। तो लद्दाख यहाँ पर आइए फिगर से देखते हैं तो आपको और क्लियर स्पष्ट होगा। ये हमारा हुआ लद्दाख का ठंडा रेगिस्तान। ठीक है, बेसिकली जो ये रीजन है ये हमारा कहाँ पर आता है, चाइना में। हालांकि ऑफिशियली ये इंडिया का भाग है, लेकिन चाइना ने इस पर कब्जा कर लिया है। उसके अलावा यहाँ से ये जो रीजन है ये पूरा आता है पीओके में, यानी कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे कि ये हमारा पूरा लद्दाख का रेगिस्तान हुआ, यहाँ पर हमारा कारगिल है और जास्कर पर्वत श्रेणी और कराकोरम के बीच में ये हमारा रीजन आता है। ठीक है, तापमान की बात करें तो यहाँ पर तापमान बहुत ही कम हो जाता है। सियाचिन ग्लेशियर के बारे में आप जानते होंगे, जिस पर उन्नीस सौ चौरासी में हमारे भारतीय सेना ने कब्जा किया था और यह विश्व का सबसे ऊंचा युद्ध का मैदान है सियाचिन ग्लेशियर। ठीक है, तापमान की बात करें तो तापमान यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा गिर जाता है, क्योंकि यह जो रीजन है ये काफ़ी ऊंचाई पर स्थित है। जैसे जैसे इस रीजन से हम लोग कराकोरम की तरफ बढ़ेंगे वैसे वैसे ऊंचाई जो इसकी है वो 3000 से 8000 किलोमीटर तक बढ़ जाती है। इसीलिए काफ़ी ऊंचाई पर स्थित होने के कारण यह बहुत ही ठंडा क्षेत्र होता है। अब आगे इसकी आइए बात करते हैं, जलवायु की बात हम लोग कर रहे थे। मुश्किल से 10 सेंटीमीटर प्रतिवर्ष यहाँ पर वर्षा होती है। यह क्षेत्र बर्फीली हवाओं और तेज जलाने वाले सूर्य के ताप का अनुभव करता है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि यदि आप सूर्य की धूप में इस प्रकार बैठें कि आपके पैर छाया में हो तो आप एक साथ एक समय में ही ऊष्माघात और तुषार उपघात से ग्रसित हो सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो बर्फ होती है, मैंने आपको बताया था कि बर्फ का जो अल्बिडो होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, यानी कि बर्फ पे जो उष्मा पड़ती है ये ज़्यादा अवशोषित नहीं करता, रिफ्लेक्ट कर देता है, ठीक है। तो जब आप कभी ऐसे रीजन में जहाँ पर नीचे बर्फ हो आप ऊपर बैठेंगे तो उस स्थिति में जो उष्मा एब्जॉर्ब होगा वो आपके शरीर में एब्जॉर्ब होगा, ठीक है। लेकिन अगर आपका पैर जो है वो छाया क्षेत्र में रहेगा तो आपको ऐसा लगेगा कि ऊपर आप आग में बैठे हैं और नीचे बर्फ में बैठे हैं, ठीक है। इस तरह का अनुभव आपको यहाँ पर होगा। अब बात करते हैं वनस्पति जात और प्राणी जातियों के बारे में, ठीक है। तो जहां पर शुष्क, शुष्कता बहुत ज़्यादा है, यानी कि आर्द्रता यहाँ पर मिलेगी नहीं, क्योंकि हाई प्रेशर जोन हमेशा रहता है, उच्च वायु दाब यहाँ पर हमेशा रहता है, इसी के कारण यहाँ पर मौसम बहुत ही शुष्क रहता है, तो वनस्पतियाँ भी विरल होंगी। यहाँ जानवरों के चरने के लिए कहीं-कहीं पर ही घास और छोटी झाड़ियाँ मिलती हैं। घाटी में सरपत, बिलो और पॉपुलर के उपवन देखे जाते हैं। पॉपुलर जो कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण पौधा होता है, आपको पता होगा। ग्रीष्म ऋतु में यहाँ पर सेब, खुबानी एवं अखरोट जैसे पेड़ पल्लवित होते हैं। लद्दाख में पक्षियों की विभिन्न प्रजातियां नजर आती हैं। इनमें रावेन, रेड स्टार, तिब्बती स्नोकॉक, रेबेन और हुप यहाँ पर पाए जाने वाली सामान्य पक्षी हैं। देखिए, इनमें से बहुत सारी पक्षियाँ होती हैं जो साइबेरिया यानी कि रसिया से भी उड़कर यहाँ पर आती हैं। इनमें से कुछ प्रवासी पक्षी भी हैं। लद्दाख में जो पशु पाले जाते हैं उनमें जंगली बकरी हो गया, जंगली भेड़ हो गया, याक हो गया और विशेष प्रकार के कुत्ते भी यहाँ पर पाले जाते हैं। और इनका उपयोग क्या किया जाता है? दूध के लिए भी, मांस के लिए, इसके अलावा खालों के लिए भी, ठीक है। जो याक होता है इसका उपयोग दूध और पनीर के लिए और मक्खन इत्यादि के लिए होता है। उसके अलावा जो भेड़ और बकरी होती हैं उनका उपयोग किसके लिए किया जाता है? उनका उपयोग मुख्यतः ऊनी वस्त्र के बनाने में किया जाता है। ध्यान रखिएगा कि जो क्रिकेट का सबसे अच्छा बल्ला आता है, जो बैट आप लोग क्रिकेट खेलते हैं, ये हमारा हुआ, तो इस बैट का निर्माण बिलो नामक यानी कि सरपत की लकड़ी से किया जाता है, जो सबसे अच्छे क्वालिटी का बैट होता है। लास्ट में यहाँ के लोगों के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर जो रहने वाले लोग हैं वो बौद्ध धर्म या मुस्लिम समुदाय के लोग यहाँ पर रहते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जलवायु इतनी कष्टकारी होती है, मीन सर्दियों में इतनी ज़्यादा यहाँ पर तापमान गिर जाता है कि लोग अपने धार्मिक अनुष्ठानों के अंतर्गत ही अपना ध्यान बटाए रहते हैं और अपने आप को व्यस्त रखते हैं। यहाँ पर जो महिलाएं पाई जाती हैं वो भी काफ़ी परिश्रमी होती हैं, छोटे व्यवसाय भी करती हैं, दुकानें भी चलाती हैं और लेह जो कि सबसे ठंडा स्थान है विश्व का, वह इस लद्दाख रीजन की राजधानी है। यहाँ पर राष्ट्रीय राजमार्ग वन ए भी लेह को जोजिला दर्रे से होते हुए कश्मीर घाटी से जोड़ता है, ठीक है। मैप में देखिएगा, ये कश्मीर घाटी को यहाँ से जोड़ता है जोजिला पास के जरिए लद्दाख रीजन को लेह। ये हमारा वन ए नेशनल राष्ट्रीय राजमार्ग है, ठीक है।
तो इस तरह से हमने आज यह अध्याय समाप्त किया, यानी कि क्लास सात की एनसीईआरटी हम लोगों ने समाप्त की। इसके बाद में हम लोग क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी को भी पढ़ रहे थे। तो मैं कोशिश ये करता हूँ कि पहले हम लोग क्लास इलेवेंथ की जो एनसीईआरटी है भारत भौतिक पर्यावरण, उसको समाप्त करें, उसके बाद में फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं क्लास आठ की, नौ की, दस की, उसके अलावा जो ट्वेल्व की हमारी एनसीईआरटी शेष है उसको भी समाप्त करते हैं। आप लोगों ने अपना समय दिया, उसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। कुमार विनय और जस्ट नॉलेज चैनल आप सभी के सपनों को सपोर्ट करता है। Thank you for the listening. जय हिंद, जय भारत।